इस वीडियो में जानेंगे Bank Account, Loan या Credit Card रखने वाले कब बर्बाद होता है। ध्यान से सुनिएगा, यदि आपका किसी भी बैंक में खाता है, Loan चल रहा है या कोई भी Credit Card चल रहा है तो संभल जाइए। वीडियो को ध्यान से देखिएगा, शॉर्ट में बात करेंगे, एक दो मिनट का वीडियो होगा, पूरा देख लीजिएगा, अदरवाइज फिर हो सकता है आपको कोई बहुत बड़ा झटका लग जाए। ठीक है, वीडियो को पूरा देखिएगा। चलिए सबसे पहले बात करते हैं, यदि आप फर्स्ट टाइम देख रहे हैं चैनल चैनल पर वीडियो, यहाँ से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक करके वीडियो को शेयर कर लीजिएगा ताकि और भी लोगों को फ़ायदा हो सके। ठीक है, चलिए सबसे पहले बात करते हैं। देखिए दोस्तों, यानी यदि आपका लोग किसी भी बैंक में, ध्यान से सुनिएगा, किसी भी बैंक में, इन एनी बैंक, ठीक है जी, किसी भी बैंक में आपका कोई भी खाता है, ठीक है, किसी भी बैंक में कोई भी कोई भी Bank Account है, एनी Bank Account, ठीक है, एनी Bank Account है, या किसी भी बैंक में आपका कोई भी Loan चल रहा है, किसी भी बैंक में आपका Credit Card है, ठीक है, या किसी भी तरह का आप लेन देन करते हैं बैंक से, तो वीडियो को देखिए, वरना बर्बाद हो सकते हैं आप। कैसे बर्बाद होंगे, कब बर्बाद होंगे, वीडियो को देखिए। देखिए जी, जब बैंक में खाता होगा तो खाता होगा तो उसमें क्या होगा, आपने मोबाइल नंबर दे रखी होगी, ओटीपी वगैरह आता होगा, ट्रांजैक्शन से रिलेटेड एसएमएस वगैरह आता होगा, एसएमएस अलर्ट आता है, ईमेल आता है, कई सारे केसेस में ये ओटीपी बाईपास भी कर लेता है। समझ गए बात को, आप लोग न्यूज़ वगैरह में देखते होंगे। Loan के नाम पे भी कई सारी चीज़ें होती हैं, आपको पता है, Credit Card के नाम पे सबसे ज़्यादा होती है। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा। अब यहाँ से, ठीक है, यदि आपके यदि आपके पास, रुक जाइए, एक दूसरा टैब ओपन करते, देखिए दूसरा स्लाइड ओपन करते, देखिए कब बर्बाद होंगे, जब आप अपने अपनी Bank Account का या Loan का, Loan के नाम पर कोई भी आपको ऑफर दे रहा है, या Credit Card के केस में आपसे कोई भी, यानी इन किसी भी ट्रांजैक्शन से रिलेटेड, किस आपके किसी भी Banking ट्रांजैक्शन से रिलेटेड आपसे कोई भी ओटीपी डिमांड करता है। ओटीपी, ओटीपी को क्या बोलते हैं, वन टाइम पासवर्ड, इसको बोलते हैं पी पासवर्ड। यानी जब कोई भी ट्रांजैक्शन करेंगे तो ट्रांजैक्शन जब करेंगे तो एक ही बार ट्रांजैक्शन करेंगे ना, एक बार ट्रांजैक्शन करेंगे, वन टाइम ट्रांजैक्शन करेंगे। जब वन टाइम ट्रांजैक्शन करेंगे तो आजकल तो नेट Banking का ज़माना है, मोबाइल Banking का ज़माना है, ऑनलाइन काम है, इंटरनेट से सारा काम हो जाता है। तो और बैंक कैसे ऑथेंटिकेट करती है, जो ये आप ही हैं जो इस ट्रांजैक्शन को परफॉर्म कर कर रहे हैं। तो उसके लिए बैंक क्या करती है, आपका जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है, ध्यान सुनिएगा, रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है, उस पर बैंक ओटीपी भेजती है। और जब ट्रांजैक्शन करते हैं, लेन देन करते हैं, ठीक है, तो उस ओटीपी, वो ओटीपी मोबाइल नंबर तो आपके पास है, तो वो ओटीपी आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर आता है और फिर उसको डालते हैं तो वो, आप, वो ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल होता है। यदि गलती से यदि आपके आप आपके पास कोई फ्रॉडुलेंट कोई फ्रॉड है, कोई धोखाधड़ी वाला कॉल है, तो आपको क्या करना है, ज़िंदगी में कभी भी किसी के साथ भी ओटीपी शेयर नहीं करना है, ठीक है जी। कभी भी किसी के साथ भी ओटीपी शेयर नहीं करना है, भले ही वो आपको कोई भी लालच दे दे और आपको पता है ये ट्रांजैक्शन आप नहीं कर रहे हैं, तो आपको ओटीपी कभी भी किसी के साथ शेयर नहीं करना है, ठीक है। यदि आपने शेयर किया तो फिर आप बर्बाद हो जाएंगे, क्योंकि आपका Bank Account भी खाली हो जाएगा, न तो आप आपका Credit Card तो खाली भी हो, Credit Card भी खाली हो जाएगा। Loan के के नाम पे यदि कोई ऑफर दे रहा है तो न तो Loan भी, न तो Loan मिलेगा, उल्टे पैसा बर्बाद हो जाएगा, ठीक है। तो इन सभी चीज़ों में एक चीज़ कॉमन है, ओटीपी। कभी भी आपको ओटीपी दूसरों को शेयर नहीं करना है, चाहे वो कुछ भी ऑफर आपको दे दे, और उल्टे पुल्टे लोक लुभावन ऑफर से आपको सावधान रहना है, ठीक है जी। ये इन सभी चीज़ से बच के रहेंगे तो कभी बर्बाद नहीं होंगे। यदि ओटीपी आपने शेयर कर दिया तो फिर आप बर्बाद हैं, क्योंकि बर्बादी का मतलब ही है आपका पैसा वेस्ट होगा तो माइंड मेंटली तो डिस्टर्ब होंगे ही, तो फिर बर्बाद होना ही। इसलिए कभी भी किसी के साथ भी ओटीपी शेयर मत कीजिए। और आपका Credit Card है, बैंक, Bank Account है, ये सब आपका पर्सनल है और ये सिर्फ आप ही, आपको इन सभी चीज़ों को कॉन्फिडेंशियल रखनी चाहिए, कभी भी किसी को भी डिस्क्लोज नहीं करनी चाहिए, ठीक है जी। इसी के साथ वीडियो करते हैं फिनिश। वीडियो को जरूर शेयर कर लिया, क्योंकि अभी भी बहुत से लोग हैं जिसको इसकी जानकारी नहीं है और लोक लुभावन ऑफर में आके उसके पास कई सारे कॉल का कॉल आते हैं, एसएमएस आते हैं, ईमेल आते हैं, ठीक है, इस तो उसके चक्कर में फंस के अपना पैसा गंवा देते हैं। इसलिए कभी भी ज़िंदगी में ओटीपी वगैरह शेयर नहीं करना, तो कर, शेयर नहीं करना है। चलिए, thank you.